तो चलिए शुरूआत करते हैं मेर शाषी वालों के साथ मेर शाषी वालों अगर आज के दिन के मैं बात करूँ तो जैसी परिस्तिती चल रही है वैसे चलने दीजे उस पे कुछ खास उतार चड़ावा आज के दिन आपको देखने को नहीं मिलेगा situations आपके लिए positive हैं अपने और अपने परिवार के लिए आज के दिन आप कुछ नया सोच पाएंगे और उसी पे काम करने के लिए आप आगे भी अग्रेशर रहेंगे आपको कही न कहीं किसी व्यक्ति विशेश की तरफ से कोई नई सूचना संकेत या कुछ नई विचार धारा आपके मन में परप सकती है जो आगे के future के लिए आज का दिन आपके लिए foundation एक stone ले कर सकता यानि कि आज के दिन से कुछ अगर नई कोई धारा आपके जीवन में अर्शップ राशी वालों के लिए विशुब राशी वालों आजके दिन आप लोगों के लिए क्छ न कुछ शुम शंकेति आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा नवीनतम विचार धारा के साथ आजके आगे बढ़ेंगे आगे आने वाली future or jarron साल कि भी आप planning आजके कर पाएंगे कुछ नया निवेश भी करने की सोच रहे थे प्रॉपर्टी मैटर्स में तो अब वो परिस्तिती आपके लिए साजा होती हुई नजर आएगी साथ ही साथ अगर अगर आप रिण लेने की सोच रहे थे और उसमें का एक समंझस में फसे हुए थे कि उसका रीपे मिदुन राशी वालों आपकी सिटुएशन बिलकुल पॉजिव है अज के दिन स्वास्त संबंदी चोटी मोटी दिकत आपको हो सकती है परिवार के साथ कुछ न कुछ गेट तुगेधर आपकी से हो सकती है जो आपके जीवन में चल रहा है जो एक वरक प्रेशर को लेकर क कोई वर्क रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है उसको भी इवन आउट या बैलन्स आउट करने में ये गेट तुगेधर सक्षम ये सबल माना जाएगा साथ ही साथ अपने परिवार के साथ अगर आप कॉलिटी टाइम बिताते हैं तो आपके लिए और सिच्वेशन प्रबल साइड बाइ साइड अगर आपकी इंकम जेनरेट होने के साधन भी आज के दिन आप खोल पाएंगे या उस पर आप नजर डालेंगे तो आपके लिए पॉजिटिविटी की आप वो नजर आएगी बात करते हैं करग राशी वालों के लिए आपके लिए सिच्वेशन अनु आपकी खतम होती है कहीं ना कहीं से आपको राइट उपचार या राइट दवा या राइट एडवाईस राइट टाइम पे मिलने वाली है इसके लिए आपके चिंदा यहां पर भी खतम होती है आज के दिन आपको अपने कार शेतर में कॉमिनिकेशन को क्लिस्टल क्लियर र किसी positive energy पर लगाईए किसी positive सोच पर लगाईए एक नए initiative के साथ विचार धारा के साथ जीवन में आगे बढ़ने के लिए सोच रखते हुए कोई ना कोई आज के दिन आप एक महत्वपून first step ले सकते हैं परिवार के किसी दश्य की तरफ से आपको आज के दिन कोई बहमूल मिल सकती है अगर आप उसको explore करेंगे तो आप अपने लिए positivity अख्तियार कर सकते हैं साथे साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाओ अभी कुछ ना कुछ उसमें negotiate करने की परिस्तिती बनेगी या कुछ ना कुछ उसका solution भी आज के दिन आपको नजर आएगा बा आपकी exercise हो आपके lifestyle improvement कोई technique हो आपके meditation आपकी कोई ध्यान साधना हो कोई आपकी पूजा हो कोई आपका examination की preparation हो किसी interview की preparation हो कोई भी चीज जो आप regularly कर रहे हैं उसके momentum में उसकी speed में काही न कहीं से आज के दिन आपको अज के दिन आपको अज के दिन आपके आत्मबल में हृ positive तरीके से कुछ न कुछ changes आने वाले हैं आप एक healer के रूप में अपने और अपने परिवार के लिए खड़े होते हुए अपने आपको देखेंगे बात करते हैं तुलाराशी वालों के लिए तुलाराशी वालों लंबे समय से चल रहा कोई पारिवानिक तनाव या कोई अगर problem court case कुछ चल रहा है तो अब उसमें कुछ न कुछ आपको समधान मिलेगा या कुछ रास्ता मिलता हुआ नजर आएगा या court cases में आपको relief मिलती हुई नजर आएगी कुछ नई परिस्तिती आपके जीवन में आ सकती है आज के दिन आपको किसी ऐसे व्यक्ति परिवार का साथ आपके साथ है परिवार का support बना हुआ है जो आपको किसी भी स्ट्रेट से निकालने में सक्षम है लंबे समय से चल रहा है अगर कोई पारिवार एक तनाव है जिसकी पूर्ती आप करना चाहते है आप चाहते है कि परिवार में कोई समाधान निकलियो और परिवार एक साथ आए उसके लिए भी आज के दिन आपको कोई ना कोई रास्ता या सूचना मिल सकती है अपने आपको आपको पाजिटिव रखना है और प्रयासरत रहना है बात करते हैं व्रिष्टिक राशी वालों के लिए आपका दिन आज के दिन सामाने जाएगा कुछ सुतार चड़ाव देखने को नहीं मिलेगा रिलेशन्शिप स्टेबिलिटी आपकी बनी रहेगी लेकिन कॉम्मिनिकेशन्स को आपको क्रिस्टिल क्लियर रखना है आप जिस तरह के शब्दों का प्रियोग कर रहे हैं वो आपको सोचना पड़ेगा कि वहां पर कोई नेग दायक हो सकता है कारशेत्र में आपके लिए परिस्थितियां पॉजिटिव हैं इसमें कोई दोराय नहीं है जो लोग नौकरी चेंज करने के एक शुप थे या काफी लंबे समय से देख रहे थे उनके लिए अब पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी बात करते हैं दानुराशीवानों के लिए आज के दिन आपको संतान संबंदी चिंताय खतम होंगी परिवार की तरफ से आपको कोई ना कोई लाबदायक इंफरमेशन मिलेगी चाहे वो इंबेस्मेंट ऑप्शन के रूप में हो चाहे वो आर्थिक मदद के रूप में हो चाहे वो आज के दिन आपको कोई ना कोई पॉजिटिव इंडिकेशन मिलेगा, उसको लेकर आगे की तरफ आप बढ़ेंगे तो आप देखेंगे आपके जीवन में नवीनतम पॉजिटिव चेंज़ आ रहे हैं, कुछ नया आपके लिए क्रियेट हो रहा है, नई एनरजी के साथ, टाइम क्लिक करने की कोशिश आज के दिन आपको करनी चाहिए, बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए, मकर राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूँ, तो आज का दिन आपके और आपके परिवार के लिए काफी जादा इंपॉर्टन हो सकता है, अगर आप कोई अपने दिनों से महीनों से वो आप आज के दिन आपके लिए पॉजिटिव एक सोच निकल कर आएगी परिवार के सदस्यों के साथ कोमिनिकेशन करेंगे तो कुछ ना कुछ और वैल्य अडिशन आपको मिलेगा साथ इस साथ दिन के अंत में कुछ ना कुछ रिलाक्सिंग सिटूइ Alejandra कुछ आ सकती है जो आपके मन को शान्थ कर के जा सकती है क्योंकि अगर आपके जीवन में प्रिशानी आपने खुद ने क्रिएट कर के रख़ी है तो second half के दोरान आपके लिए कुछ ना कुछ positive situation आपके मन को शांत करती हुई आज के दिन आपके लिए positive हो सकती है अगर आप सारे options को timely explore करें तो बात करते हैं कुम्बराशी वालों के लिए ठीक है परिस्थिती कुम्बराशी वालों कुछ खास आज के दिन आपको tension लेने की जरूरत नहीं है प्रयतनशील आप हैं और जिस तरह से आपकी उर्जा संचालित है नई चीजों को समझने में परकने में अपने लिए नया काम करने में काभीले तारीफ है ऐसे ही चलते चलिए आपको अपने सारे ventures में success देखने को मिलेगी जो लोग नौकरी चेंज करने के एक शुक्त है नए project पे काम कर रहे थे किसी एक मैत्रपूर्ण situations का वेट कर रहे थे नहीं materialize हो पा रही थे इतने दिनों से वो परेशानी अब आपकी खतम होती है आपके लिए कुछ न कुछ positive indications आप सब तरह से indicative हैं साथ साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब ठीक होता हुआ नजर आएगा उसका कोई समाधान आपके favor में आएगा आज के दिन आपको अपने स्वास्त के प्रती थोड़ा सा संवेदन शील रहने की जरूरत है खान पान पे आज के दिन आपको नियंतरण रखने की जरूरत है मीन रार्शी वालों के लिए मीन रार्शी वालों आपकी परिस्तिती सही बनी हुई है मन आपका शांत है विचारधरा है आपकी प्रबल है कहीं से भी कोई भी नेगेटिविटी मैं आपके लिए नहीं देख रही हूँ अगर आप चाहते हैं अपने परिवार के लिए कुछ नई चीज आप अर्जित करें तो आज के दिन आपको स्वता कुछ ना कुछ आइवुट से एक अपनी तरफ से इनिशेटिव लेना चाहिए कुछ नया करने के लिए क्योंकि बाके सारे आइंगल्स को तो आपने स्रमाल लिया है और साथी साथ अपने लिए भी कुछ समय निकालिये ताकि आप अपने आपको रेजुमिनेट कर पाए आगे की तरफ अगरसर हो पाए अगर इस तरह की परिस्तिती पे आप काम करते हैं तो देखेंगे आपके जा गया दीजे मैं कल फिर आजरूंगे नमस्कार